ऐसे कल फिसलने के बाद अंजी डाउ फ्यूचर सुबह से स्टेबल है, कोई परेशानी नहीं है, यहाँ पर हल्की बढ़त के साथ ट्रेड कर रहे हैं। नैस्डैक फ्यूचर्स में मामूली गिरावट है, एस एंड पी फ्यूचर्स भी हल्की बढ़त आपको दिखा रहे हैं। यूरोप आधा सा एक चौथाई परसेंट नीचे है। एशिया में ऑफकोर्स हमने पूरे बाजार में गिरावट देखी थी, स्पेशली हांगकांग जो ढाई परसेंट टूटा था, बट हमारे बाजार रिकवर करके डेज हाई पर ट्रेड कर रहे हैं और अच्छा एक्शन बना हुआ है। क्या करना है इस समय बताइए सर।
दीप, व्यू ठीक है।
जी।
आ, अगर उन्नीस आठ सौ पचास के ऊपर बंद होता है आज निफ्टी तो फिर हम अगले हफ्ते के लिए भी और पॉजिटिव होके जाएंगे, नहीं तो एक बार उन्नीस आठ सौ आठ सौ पचास के रेंज में प्रॉफिट बुक करके वापस इंतजार करेंगे। दिन के दौरान कोई भी डिप मिली सात सौ सात सौ पचास के बीच में, वहां फिर से एंट्री कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर फ्रेश खरीदारी करने की राय अभी नहीं है।
ओके
पचास पॉइंट ऊपर का छोड़ देंगे या फिर पचास से सौ पर नीचे मिलेगा तो यहाँ से खरीदेंगे। तो उन्नीस आठ सौ आठ सौ पचास के रेंज में हमें नहीं खरीदना है।
ओके।
ठीक है, नीचे आएगा तब वापस खरीदेंगे, या आप आठ सौ पचास के ऊपर ब्रेकआउट दे दिया तो फ्रेश खरीदारी कर लेंगे, वो भी कोई इश्यू नहीं है। जहाँ तक BANK NIFTY का सवाल है, पैंतालीस पाँच सौ पैंतालीस सात सौ की रेंज में आकर अटक रहा है। यहाँ पे भी सिंपल हमारा फॉर्मूला सिंपल है, पैंतालीस सात सौ पचास या पैंतालीस आठ सौ के ऊपर निकल कर टिकेगा, वहाँ फ्रेश खरीदारी करेंगे, नहीं तो पैंतालीस हज़ार दो सौ से पैंतालीस हज़ार तीन सौ, दो सौ भी छोड़ दो, पैंतालीस तीन सौ से पैंतालीस चार सौ की रेंज में आएगा, वहीं खरीद लेंगे। अब मैं आपको थोड़े डेटा बता दूँ। पहली चीज़ तो ये आज के लिए उन्नीस सात सौ से नीचे की रिस्क नहीं है, वो आपका बेस बन गया। और उसकी वजह है कि एक करोड़ तीस लाख शेयर आपके पुट में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट उन्नीस सात सौ पर है, तो ऐसे में आपको सात सौ पचास सात सौ पच्चीस पे ही खरीदारी कर लेना है अगर मिलता है तो। ठीक है, ऊपर की तरफ हल्की फुल्की रुकावट उन्नीस आठ सौ की है जिसके आसपास आप हैं। तीन बजे तक अगर आप उन्नीस आठ सौ के ऊपर टिके रहते हैं तो पचास पॉइंट आज ही और मिल जाएंगे, क्योंकि उन्नीस सात सौ का सत्तर लाख शेयर, सात सौ पचास का चालीस लाख शेयर और आठ सौ का अस्सी लाख शेयर, यानी करीबन करीबन दो करोड़ शेयर जो कॉल राइटर शॉर्ट है वो थोड़ी बहुत वीकेंड के पहले शॉर्ट कवर करने की कोशिश करेंगे। अब अगर वीकेंड सेशन नहीं होता तब तो मैं आपको अभी बोल देता कि यहाँ भी खरीदने कोई इशू नहीं है। वीकेंड पे जाहिर सी बात है कि <clears throat> थोड़ा ट्रेडिंग रेंज के हायर एंड पे है, तो पता नहीं कुछ खराब खबर सुनने को मिल जाए, ना मिले तो अच्छी बात है। तो मेरा पॉइंट है कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे लिए कम फेवरेबल है, फ्रेश खरीदारी करने के लिए मैं नीचे इंतजार करूंगा। जहां तक BANK NIFTY का सवाल है, चवालीस हजार तीन सौ मजबूत सपोर्ट है, चवालीस दो सौ चवालीस तीन सौ की रेंज में आते ही BANK NIFTY में खरीदारी आएगी। बत्तीस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट चवालीस तीन सौ पर हाईएस्ट है, चवालीस पाँच सौ के आसपास तैंतीस लाख शेयर वहां भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। तो अगर तीन बजे तक आप चवालीस पाँच सौ पच्चीस के ऊपर निकल कर टिकते हैं तो चवालीस छह सौ और सात सौ पहुंचेंगे, वहां पे प्रॉफिट भी कीजिए। सो अगर एक बार हिम्मत करके या आपको एग्रेसिव होकर खरीदने का मन भी है तो भी खरीदे ऊपर के लेवल पे एग्रेसिवली निफ्टी ही। BANK NIFTY जब तक चवालीस आठ सौ पार नहीं होता तब तक एग्रेसिवली नहीं खरीदना, वहां पर नीचे में सपोर्ट पे ही लेना है। ये आपके लिए डेटा बता रहे हैं, इस हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी रखिए।
Got it.